नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
टेलीविजन के popular reality show Bigg Boss 17 में पवित्र रिश्ता फेम एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे अपने पति विकी जैन के साथ पहुंची है। अंकिता उस वक्त सबसे ज्यादा चर्चा में थी जब 2020 में सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या कर ली। अंकिता सुशांत की एक्स गर्लफ्रेंड थी। अब शो में अंकिता लोखंडे फिर एक बार सुशांत को याद कर भावुक होती दिखी है। साथ ही उन्होंने सुशांत के अंतिम संस्कार में शामिल न होने का भी कारण बताया। सोमवार को टेलीकास्ट हुए बिग बॉस 17 के एपिसोड में मुनव्वर फारूकी और अंकिता सुशांत पर बात करते नजर आए। सबसे पहले मुनव्वर ने एक शायरी सुनाई, जिसके बाद अंकिता ने सुशांत की film M S Dhoni the untold story का गाना कौन तुझे यूं प्यार करेगा गाया। अंकिता गाना गाते हुए अचानक रुक गई तो मुनव्वर ने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि उन्होंने यशराज स्टूडियो में इस फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग अटेंड की थी, वो भी सुशांत के साथ। इस पर अंकिता ने कहा, बहुत अच्छा इंसान था वो, जब भी मैं कहती हूँ था तो मुझे बहुत अजीब लगता है। वो अंकिता के पति विकी का भी दोस्त था। अभी तो सब ठीक हो चुका है, लेकिन शुरू-शुरू में ये मानना कि वो अब इस दुनिया में नहीं है, ये सबसे घटिया फीलिंग्स थी। इसके कुछ समय बाद मुनव्वर ने कहा, आपकी स्टोरी के सबके अलग-अलग वर्जन हैं, लेकिन आप वो हैं जिसे सब सही पता है। इस पर अंकिता ने कहा, मुझ पर किसी ने भरोसा नहीं किया था, लेकिन फिर भी ठीक है। जब कोई इंसान चला जाता है ना जिंदगी से, तब समझ आता है कि किसी को इस तरह खोने का ये मेरा पहला एक्सपीरियंस था। ये बहुत शॉकिंग था। मैं तो उससे फ्यूनरल पर भी नहीं गई थी, मैं जा ही नहीं पाई। मुझे लगा मैं ये नहीं देख सकती, मैं देख ही नहीं पाती। विकी ने मुझे बोला कि तू जाकर आ, लेकिन मैंने मना कर दिया, मैं नहीं देख सकती थी। आगे अंकिता ने कहा, मैंने सबसे पहले ऐसे अपने पापा को देखा, तब मुझे एहसास हुआ कि किसी का जाना क्या होता है। इतना कहते हुए अपने पिता को याद करते हुए अंकिता लोखंडे रो पड़ती है। इसी साल 12 अगस्त को अंकिता के पिता शशिकांत का निधन हुआ था। पिता के निधन से अंकिता बुरी तरह टूट गई थी। अंकिता लोखंडे और सुशांत की पहली मुलाकात पवित्र रिश्ता टीवी शो के सेट पर हुई थी। रिलेशनशिप में आने के बाद 2011 में सुशांत ने अंकिता को नेशनल टेलीविजन पर प्रपोज किया था। दोनों ने 2016 में शादी की अनाउंसमेंट की थी, लेकिन अचानक दोनों ने ब्रेकअप कर दिया।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।